हमें तो लगा जैसे आठ लाग से 35 लाग गए हैं 35 लाग से एक करोड चले जाएंगे अगले छे महीने और वहां से जम मैं गिरा तो ये हालत आ गए कि मुझे खाना डिलिवर करना पड़ा अपने हां की प्लेटेद होता था अपने हां जालू लगाता था ओफिस से लॉट रह लॉस रिकवर करना है और जब बॉस से हुई बहस तो बॉस ने बोला लेट क्यों आते हो मैंने बोला कि सर ट्राफिक रहता है ये है वो है बहाने मारे और उन्हों ने अपने एगो पे लेके अचार से कंप्लेन कर दी और वहां से मेरी चली गई नौकरी अगले दो दिन के 2018 तक में मेरा टोटल करजा जो था 45 लाग के बास पास था यही करते करते एक ऐसा टाइम हुआ जब मेरा अंदर का कैपिटल 25 लाग था और बाहर जो पैसा था वो पाच करोर से उपर था और ये तरीका है ट्रेडिंग करने का मेरे भहिया जो थे वो सैनिक sicxic ने चाओं से लेकिन मैं क्वालीफाई नहीं करपाया में अ इंथरेंसमें लिया और इंजिनरिंग में जाने के बाद आर्मी का चार्मि का भूट था बोढ़ी दिन के लिए उतरा लेकन इसके बाद दोड़ तर चड़ने के लिए क्योंकि जो मेरे भहिया थे वो आर्मी में ट्रेनिंग कर रहे थे, आफिसर बनने वाले थे, तो अंदर से एक था कि आफिसर बनना है, इंजिनरिंग में एक एंट्री होती है, UES, तो उसमें डारेक्ली आपके कॉलेज में आते हैं, आर्मी के आफिसर्स और वो आपका इंटर इनिंग, उसमें लोग कहते हैं कि बल्क में लोगों को निकाला जाता है, 140 लोगों में सिर्फ 20 लोग बचते हैं, और उन 20 लोगों का 5 दिन टेस्ट होता है, मैंने उस 5 दिन के टेस्ट में पूरा क्वालिफाई किया, हर जगे में लीडर था, टास्क होते हैं, और उसके बा मारी देखबाल कौन करेगा बढ़ापे में क्योंकि सबके माइंड में यही रहता है कि जब बुड़े हो तो बेटे साथ में होने चाहिए सहारा बनना चाहिए और यहां पर मैं आगे दुविधा में क्योंकि मैं अपने फैमिली के बहुत करीब था तो मैं नहीं कर पाया में जाने के पहले एक और खुशी थी आर्मी छोड़ने का दुख भी था बहुत ज़ादा दुख था लेकिन खुशी भी थी कि वहां पे CTC जो कॉस्ट कंपनी दिखाया था वह 3.4 लाग था और उस टाइम पे 3.5 लाग का पैकेज बहुत बड़ा होता था और मुझे लगा तो पहले तीन महीने पचपन सो रुपए एजए ट्रेनी फिर उसके बाद 14,500 चौदा हजार पांसो रुपए फॉर नाइन मन्स तो हम हमारा तो दिली तूट गया कि हम क्या लगा के बैटे थे और क्या मिला तो यहां से थोड़ी सी खुश ना रहने की जो एक अंदर से था करीब 26,000 ती अब उमीद यह थी कि पहली सैलरी ही 29,000 आएगी पैकेज से डिवाइड किया था बारा को लेकिन आई तीन साल दाई तीन साल मेरे फ्रेंड जो थे वो ट्रेड करते थे मैं उनको देखता था बहुत एक्साइटेड रहते थे और मैं बहुत मतलब बोर होता था तो मुझे ऐसा लगा कि यार ये कुछ तो कर रहे हैं जूसे बड़े खुश रहते हैं कभी प्रॉफित होता था तो कभी बहुत फ्रस्टेड़ रहते थे और कभी-कभी बहुत खुश होते थे तो मुझे ऐसा लगता था यसी क्या चीज है जो इनकी लाइफ को एक्साइट तो सारा हो गया कायब और हो गया हम लॉस में 500 रुपए अब मन में ये आया कि यार पार्टी तो दे दी खुशी-खुशी में जोश में आके लेकिन अब तो लॉस में आ गए अब क्या करें तो पहली लर्निंग जो शेयर बजार की थी वहां पे मुझे मिली कि जब भी प्रॉ सेजन वाला टाइम था उस टाइम पर जादा पैसे तो थे नहीं 50-60,000 रुपीज मैंने लगाए और वो गिरते जा रहे थे स्टॉक सारे गिरते जा रहे थे 70-70% 80-80% डाउन थे अब मुझे ऐसा लगा कि यार गलत जगे आ गये क्या और उसी टाइम पर 20,000 रुपे पड़ हुए थे और वो तो मुझे दो दिन के अंदर ही पुरा लॉस हो गया इस हुआ कैसा कि सत्यम का ख़बर आया कि ये कंपनी मतलब स्कैम है और जो भी ख़बर आई थी उस टाइम तो उसका 180 रुपीज का शेर गिरते गिरते आ गया 60 मुझे लगा इतना सस्ता हो गया ले ले वापस से तो जाए गई मुझे नहीं पता था क्या ख़बर चल रही है मुझे नहीं पता था कौन क्या बोल रहा है मुझे यह लगा 180 की चीज 60 रुपे पर मिल रही है सस्ती है मैंने ले ली 20,000 रुपे थे अगले दिन वह खुल गया 6 रुपे और 6 रुपे से 20 के आसपास किया तम मैंने उसे बेच दिया डर के मारे क्योंकि मुझे मैं सह नहीं पा रहा था तम मुझे एक और लर्निंग मिली कि never catch a falling knife कहते है ना गिरता हुआ चाकु है उसको हाथ में मत लो खोन निकल जाएगा और जब भी ऐसा कोई भी स्टॉक गिरता है तो आपको पता है क्या ह होता है ठीक है और आप उसको catch करने कोशिश करते हो यह सोचके कि बहुत सस्ता हो रहा है तो यह चीज मैंने तभी सीख ली थी क्योंकि सत्यम्वाले से मेरी शुरुआत हुई थी और इस दौरान जॉब भी चल रही थी ट्रेडिंग में भी कुछ कोशिश कर रहे थे एक ऐस कि मेरे साही वाक्या हुआ था मेरे साट मेरा लॉस हुआ था मैंने घाल मंमी को काल किया था ट्योज त Wizards गार्डइलग की बात है मैंने उसे बोला था कि मंम्य मुझे बैंखलोर में नहीं रहा कि मुझे यहां अच्छा नहीं लग रहा है और रोते हुए बोळ की था उर र बहुत जादा ले लेते हैं और जब लॉस बड़ा होता है तो हम जहल नहीं पार दें और मुझे याद मम्मी ने कहा रहे बेटा कोई दिक्कत नहीं तू आज आज नौकरी छोड़के प्रॉब्लम नौकरी में नहीं थी प्रॉब्लम थी स्टॉक मार्केट के लॉस जो मैं जह पाओ और कोशिश करो लॉस कंट्रोल करने की प्रॉफिट अपने आप बन जाए लोग कोशिश ही नहीं करते समझने की कि यह इतना बड़ा जानवर है जो आपको निगल सकता है आपके करियर को बरबाद कर सकता है आपके पहले के करियर से कमाये हुए सारे पैसे दूट सकत था है और यह सीज मुझे समझ में मार्केट में जब मैंने बड़ा पैसा का वाय और वह शुरू हुआ 2011-12 के बाद की हुआ कि क्रेड्ट कार्ट मेरे पास आया और प्रेड़ कार्ड के क्या हुआ अप सब करेंगे कि क्रेड़еट कार्ड का हम पूरा पैसा नहीं देcmनेंं एक आत बार दे देंगे, क्योंकि शुरू में तो हम बड़े responsible होते हैं, लेकिन बाद में हम उसको पूरा नहीं पे करते हैं, minimum due पे करते हैं, और कुछ समय बाद हम minimum due देना भी बंद कर देते हैं, अरे समस्या है, पैसे नहीं इस महीने, दिवाली है, घर जाना है, ये खर्चे हो जाएंगे, वो खर्चे हो जाएंगे, और जब ये space, ये vacuum बनता है ना पैसो का आपके पास, तो आप फिर जाते हो loan की तरह, loan में कोई खराबी नहीं है, एक अच्छी सुविधा है, पैसे तो है नहीं, तो मैंने personal loan लिया, क्योंकि घरवालों को ये लगता था कि अभी तक तो इसने काफी पैसे कमाये होंगे, अब problem ये थी कि वो 3,00,000 का loan जो लिया था, मैंने actually 3,00,000 का लिया था, 3,70,000 का लिया था, और 70,000,000 का credit card का दे दूँगा, और 50,000,000 रुपे से ट्रेडिंग शुरू कर दूँगा, और घरवाले जब पैसा मांगते हैं, तो ये सोच के मांगते हैं, कि लड़के के जो income आ रही है, salary आ रही है, उसमें से आधा बचता होगा, उन्होंने कभी भी मुझसे ये नहीं पूछा कि जब तुम्हारा साड़े तीन लाग का पैकेज था, तो हाथ में कितना आ रहा, साड़े तीन लाग का पैकेज था, पहले तीन महीने पचपन सो रुपे आए, उसके बाद 14,500 आए, उसमें आपको रहना है, खाना है, सारे खर्चे हैं, तो प्रॉब्लम ये है कि एज्यूम किया उन्होंने कि पैसे सारे की सारे इसके बच रहे हैं, और 4-5 साल हो चुके हैं, तो इसके पास पैसे अच्छे होने चाहिए, जब लोन लिया मैंने, तो वो लोन, मतलब इतना फटेगा मुझे कभी, मैंने कभी जिन्दगी में नहीं सोचा था, मैंने सबसे ही कहता था, या लोन ले लिया, आप दुबारा कभी लोन नहीं लोंगा, क्योंकि वो छोटा सा लोन भी बहुत दुखता था, क्योंकि सैलरी बहुत जादा थी ने, सैलरी उस टाइम तक 36,000 की आसपास थी, और उसमें से करीब 15,000-16,000 रुपीज करीब EMI जला जाता था, तब भी लगता था 20,000 में खर्चा चल जाता है, लेकिन ये लोन और बढ़ेगा, मुझे बिलकुल अंदाजा नहीं था, मैं कभी लोंगा, मुझे बिलकुल, क्योंकि मुझे पसंद नहीं था, लेकिन ये ट्रेडिंग जो थी ना, पैरलली चल रही थी, और ये दुख देती जा रही थी, कभी सुख दे, कभी दुख दे, और जब ये दुख देती है ना, तो आपको लगता है, ऐसे कैसे मेरे पैसे ले लिए मार्केट में, वापस निकालूँगा, पूरा पैसा वसूलूँगा, और इंटरेस्ट के साथ, और ये सोच जो होती है ना, ये बहुत डिंजरस है, इसको हम कहते है रिवेंज ट्रेडिंग, और बिलीब नहीं करोगे आप, पहले लोन के बाद, एक साल के अंदर मैंने छोटा सा टॉप अप लोन भी ले लिया, क्यों? क्योंकि आपको बताया ना, कि पैसा नहीं बनेगा, जब तक मैं उस लायक नहीं बनूगा, और मैं यही कोशिश करता रहा, कि पैसा बनाने के लिए मुझे, मैं तो ठीक हूँ, मेरे में कोई कमी नहीं है, मार्केट में कुछ गड़ बड़े मैं कल बना लूँगा, अगले महीं बना लूँगा, अगले साल बना लूँगा, बस यह करते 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 करते, आपका समय बीटता गया, और यह आपको भुला देता है कि आप करना क्या चाते थे, करने क्या आये थे, हो क्या चाते, और यहाँ पर मैंने जो correction था, अपनी life में थोड़ा सा किया, 2014 में, trading थोड़ी से बेटर हुई, कुछ indicators, indicators, यह सारी चीज़े यूज़ करना शुरू किया, उस टाइम पर मुझे या लगाया, over bought area है, वहाँ पर हम sell करेंगे, over sold area है, वहाँ पर हम buy करेंगे, तो मैंने जब उसको use किया, तो यार यह उतो बहुत magically काम किया, मतलब मेरी गलतिया थोड़ी कम होने लगे, तो यह था technical part, technical part पर मैंने ध्यान देना शुरू किया, 2014 में, अब आप बोलोगे, 2008 से 2014 क् है, time pass, हम वही कर रहे थे जो आप बहुत सारे लोग आज कर रहे हैं और सोच रहे हो कि हम successful हो जाएंगे market, मेरे पास उस टाइम पे loan हो चुका था करीब 8-9 लाग का approximately, I think approximately मुझे याद है, 9 लैक या 10 लैक हो सकता है, maximum चलो 10 लैक मान लेते हैं, क्योंकि मुझे इतना figure याद महीने, 8 महीने में, क्योंकि आपको loan दुबारा से top up मिलने के लिए call आता है, आप बोलो कि हाँ, हाँ, मुझे चाहिए, क्यों, क्योंकि trading खराब चल रही है, loss recover करना है, और यही करता करते, 2015 आया, 15 में मेरे trading काफी अच्छी हुई, 2015 में करीब मेरे पास 8-9 लाग, 7-9 लाग मेरे पास करीब 35 लाग रुपीज हो चुके थे, मतलब मैंने करीब करीब अपने capital को 4-5 गुना कर लिया था, लेकिन मैं भूल गया था, कि उस 4-5 गुना में एक loan भी है, मैं भूल गया था, कि मैंने इसमें इतने साल दिये भी हैं, तो इतने साल का effort, प्लस इतना सारा loan, उस एक करोड रुपे का profit दिखने लगा था, ट्रेडिंग मेरी अच्छी थी, मैं आज भी कहूंगा ट्रेडिंग मेरी बहुत अच्छी थी, टेकनीक अच्छी थी, टेकनिकल अच्छा था, मैं पकड लेता था, यहां से market उपर जाएगा, नीचे जाएगा, लेकिन किस दिन जा कब भागना शुरू करेगा, यह market ही जानता है, तो दोस्तों ऐसा हुआ कि 2015 में 35,00,000,000 रुपीज कमाने के बाद, वो 35,00,000,000 कमाने के बाद मैंने वो सारे पैसे अगले 1.5 महीने में गवा दियो, क्योंकि एक बहुत बड़ी opportunity मेरी ऐसी थी जिसमें मैं था, मैंने wait नहीं लगा और फिर मैंने उसको फाइट किया तो एक और लर्निंग यहां पर मिली कि फाइट मत करो मार्केट से जहां जा रहा है उसको जाने दो और वहां पर मेरा सबसे बड़ा लॉस हुआ जो जॉब वाला करियर था उसमे मैंने बहुत सारे देश घूमें आपको बता दो कि मैं मैं पहुचा था उस टाइम पर मैं फ्रांस में लियॉन नाम की जगह पर था वहां से मैं आया मेरा मन नहीं लग रहा था जॉब पर मेरे मेरे ने कहा वापस से तुमको भेजेंगे लंबे समय के लिए बेजेंगे यह सब कमिटमेंट हो गया था कोई और होता मेरी जगे तो तो एक गो आगया था या कहलो आप एक एक Js से क्या हुआ जब मैं लॉत कि वहां इन्हास से हुई बहस और जब बास से हुई बहस तो बहस ने बुक्त और पहं से कंप्लेन कर दी और वहां से मेरी चली गई नौकरी अगले दो दिन के अंदर लेकिन उस टाइम पे मेरी जो EMI थी वो भी 65-70,000 पहुँच चुगी थी कैसे? टॉप अप लोन, धीरे धीरे, मेरे एक लोन नहीं थे, फिर मैंने एक और लोन लिया, और उन लोनों को टॉप अप कराया तो ये सारी समस्याएं बढ़ती गई, क्यों? क्योंकि मार्केट में जब वो 35,000,000 का लॉस हुआ न, तो उस टाइम पे मैं यही रिग्रेट करता था कि काश मैंने अपने उस लोन को पे कर दिया होता, तो और लोन ना लिना पड़ता, क्योंकि अब 35,000,000 आपके माइन में तो यह हुई उस टाइम की जरनी, और उस टाइम पे क्या हुआ कि फिर मैंने जो लोन लिया, फाइट किया, लॉस हो गया, उसके बाद आखरी, आखरी कोशिश मैंने की कि यार, अब मुझे एक अटेम्ट और करना है, और यह अटेम्ट मैंने काफी बड़ा मारा, और उस अ 185,000 का EMI देना है, अब क्या करें? और बचे थे सिर्फ कुछ 6-7 लाख रुपए, उनसे थोड़ी बहुत ट्रेडिंग करो तो लॉसी हो, क्यों? क्योंकि अब माइन्ड में एक और टेंशन हो गई थी कि जॉब नहीं, EMI बढ़ चुका है, लोन है, आगे लोन मिलेगा नही जो मिला, उसको मैंने इतनी जल्दी उड़ा दिया, और जो मैंने लास्ट लोन लिया था, उसको मैंने दो हफते, तीन हफते के अंदर सारा उड़ा दिया, तम मुझे समझ में आया कि यारी, मेरा दिमाग खराब हो चुका है, और मैं ट्रेडिंग लायक नहीं हूँ, लिट लिटरली बता रहा हूँ, एक ऐसा समय आया, जब जेब में पैसे नहीं थे, और ट्रेडिंग कर नहीं सकते थे, चार से पांच महीने कोई ट्रेडिंग की ही नहीं, कि मैं लिटरली रोता था, और मैं सोचता था, हे बगवान की गलती मैंने ऐसी क्या कर दी, कि मेरे साथ ऐस यह सब हो रहा है, और तम मुझे समझ में आया कि भाई गलती तूने ट्रेडिंग में आके नहीं किये, गलती तूने जिस तरीके इस ट्रेडिंग की है उसमें थी, और वो चीज़ को सुधारा नहीं जब तक मैंने, तब तक ट्रेडिंग मेरी अच्छी नहीं हुई, और फि और 2016 के बाद की बात है, और दुकान खोलते हैं, तो मैंने का यार कौन सी दुकान खोलेंगे, अब हम लोग MPK, तो हमें लगा कि यार पोहे बेचेंगे, पोहे बड़े अच्छे MPK बनते हैं, आपको पता होगा मुमफली डाल की, तो हमने फिर सोचा यार पोहा एक ऐसी ची गया, अब इतना मुश्किल है ना इस लेवल पे ये काम करना, कि पैसे बचते नहीं थे, क्योंकि आपको फिर बैंगलोर में आदमी रखने हैं, जो काम करने वाले हैं, बरतन दोने वाला भी चाहिए, प्लेट दोने वाला, उठाने वाला, और हम नहीं कर पा रहे थे, 200 रुपए से क्या सोचेगा, जब हमाई दुकान चल रही थे ना, मैं हाथ में लेके, पैकेट्स, मैं लोगों के घर में खाना डेलिवर करता था, किसी का घर चौते फ्लोर में, छोटे-छोटे घर होते हैं, 4000 फ्लोर के बना देते हैं, BTM Layout Bangalore में, वहाँ पे मैं रहता था मैं करता था, दर्द है तो क्या हो, करना पड़ रहा था, कोई और चारा ही नहीं दिख रहा था, किस से मागूं क्या करूं, मुझे लग रहा था, ये life शायद थोड़ी better हो जाए, शायद मेरी दुकान चलने लगे, शायद कुछ better हो जाए, वो नहीं हो रहा था, और वहीं मैं बहुत frustrated होता जा रहा था, literally मैंने, सारी उम्मीदे मेरी जा चुकी थी, सारी उम्मीदे मैं खो चुका था, और पैसे trading के बन नहीं रहे थे, तभी 8-9 महीने break के बाद, मेरी 10 महीने job लगी, अब 10 महीने से बेरोजगार, अब लगी मेरी job, तो जो job लगी मेरी, वो लगी IBM में, और अब जो लगी थी, वो थी project manager, IBM में एक अच्छी चीज थी कि वहाँ पर आप work from home कर सकते हो, और वहाँ से मुझे थोड़ा सा life में थोड़ी सी breathing space मिलने लगी, IBM के साथ साथ, मैं ये अपना दुकान भी चला रहा था, खाना deliver करता था, office से lot रहें project manager साहब, और रस् करना पड़ रहा है, तब मुझे समझ में आई पैसे की value, उसके बाद मैंने धीरे-धीरे 5,000, 10,000 रुपीज से अपनी trading शुरू की, धीरे-धीरे मुझे confidence आया, आप believe नहीं करोगे, उस time पे मैंने एक scalping करके technique होती है, वो मैंने शुरू की, वो मैं काफी दिन से करता था, लेकिन उसमें थोड़ा सा और अच्छे से discipline तरीके से, उसका मतलब है, छोटे से profit के लिए, छोटे time के लिए wait करो trading में, और निकल के बाहर बैठ जाओ, उसके बाद देखना भी नहीं है क्या हुआ, वो technique अपना के मैं धीरे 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 मैंने profit बनाना शुरू किया, 10,000 से ही करता था मैं, क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं थे, और वो 10,000 रुपे भी IBM की salary से बचते थे, किराया मैं थोड़ा late देता था अपने owner को, मेरा owner इतना अच्छा कि 2-3 महीने मैंने उसको बीचे में बोला कि uncle दिक्कत है, तो 2 महीने उसने किराया नहीं लिया, late लिया, और वो 2 महीने के जो पैसे बचे, उससे मैंने trade किया, और उसके बाद मेरी trading बेटर होती गई, क्योंकि मैं जब भी trade करता था, 5000 से तो मैं 500 रुपे लेके निकलाता था, 10,000 से करता था, 1000 पड़ेगा, वो control मैंने लाया, और जब वो control लाया, उसके बाद से मेरी trading बेटर हुई, और ये scalping technique करते करते, 2018 में मैं profitable होने लगा, तो धीरे धीरे मेरी trade अच्छी होती गई, क्योंकि मैं बहुत बड़े धलदल में था, 2018 तक में मेरा total करजा जो था, 45,00,000 के पास था, 45,00 का करजा, salary कितनी थी, एक लाख 5,000 रुपए, EMI कितना जाता था, 85,000 रुपीज, कैसे मैं निकलूंगा इन सारी 600 से, trade करके निकल सकता हूँ, या मेरी दुकान बहुत चलने लगे, या फिर कहीं से चमतकार हो और लौट्री निकल जाए, लेकिन दोस्तों, जिन्दगी में लौट्री इतनी आसानी से नहीं निकलती है, आपको effort उसमें भी करना पड़ेगा, आपको फिर भी टिकट लेना पड़ेगा उसका, और यहां पे लोग सोचते हैं कि या भगवान चमतकार कर दो, effort आपका जब तक नहीं होगा चमतकार नहीं होगा आपकी लाइफ में, और म यह माइनस 45 से आया हुआ इंसान है, पहले जो मेरी सबसे बड़ी गलती थी जब में 35 लैग गया था, दो-दो लाग, तीन-तीन लाग का profit दिखता था, लेकिन बुक नहीं करता था, यहां पे पांस और रुपे का profit दिखता था ना, मैं निकाल लेता था, बुक कर लेता था, और यह जो चीज थी, मैंने money management start किया, अगर आप market में पैसा बनाते हो, तो आधा profit उस दिन का निकाल लो, जिस दिन आपका loss होता है, उस दिन मानलो धंदा है, धंदे का loss हुआ है, capital कम हुआ है, आपके capital का एक ही मकसद है, आपके capital का जो मकसद है, वो कुछ profit कमा के देना, ज ऐसे क्यों नहीं निकालते हो बाहर, तो यह चीज मैं follow किया, और 2021, आज भी जब मैं अपना profit बताता हूँ, तो एक दिन में नहीं हुआ, मैं आपको बता दूँ कि last year जो profit था, करीब 1 करोड के आसपस था, और उस 1 करोड profit से मैंने अगले साल 4-5 गुना बनाया, उसका fake reason था, क्योंकि मैं जब trade करता था, तो आप बोलो, यार इसके पास 1 करोड capital होगा, एक करोड capital कभी नहीं था, 50 lakh से trade करता था, 25 lakh अगर बन गया, तो 25 बाहर आ जाएगा, सिर्फ 50 अंदर रहेगा, और यही करते करते एक ऐसा time हुआ, जब मेरा अंदर का capital 25 lakh था, और बाहर ज logical है, तो पैसा बना के देगा, अगर नहीं भी देगा, पीछे रखा हुआ है, और backup जो होता है, वो बहुत जरूरी होता है, life में भी, तो यहां पे जब मैंने profit बनाया, profit तो मेरा बन गया, लेकिन एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जो मुझे अपनी life का सबसे success लगता है, और सबसे बड़ा decision भी था मेरा, वो यह था कि जब मेरी मम्मी को पिछले साल cancer हुआ, मैंने आपको बताया है, मेरी मम्मी गुजर चुकी है पिछले साल October में, जब उनको cancer detect हुआ, मैं free था, मैं आजाद था, मेरे पास profit के पैसे थे, इतने पैसे थे कि मैं बिना insurance की भी उनका पूरा treatment करा सकता है, और ready भी था कराने के लिए कि सारे पैसे चले जाएं, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, तम मुझे realize हुआ कि army जो छोड़ने का decision था, वो मुझे लगता था उस time पे गलत है, लेकिन उपर वाला लिखता है, कि भाई, कल को जरूरत पढ़ कहीं TV interview में जाओं, तो ये सारी चीज़े मेरे लिए सबसे बड़ी success है, stock market में जब आप आओगे न, तो अपनी personal life को भूलना मत, personal life को देखते रहना कि सब आपके आसपास के लोग ठीक हैं, क्योंकि अगर वो बिगड़ेगा, तो आपकी trading भी बिगड़ेगी, तो I hope दोस्त होते रहें, trading में बहुत struggle आएंगे, लेकिन आपको fight करते रहना है, और मैं और सारी दुनिया आपको बदद करेगी, अगर आप positive हो, अगर आप कोशिश कर रहे हो, सीखने की, समझने की, और better बनने की, I hope ये वीडियो अच्छा लगा, चाहेंगे. क्योंकि आपने ये talk देखी है, इसका मतलब है कि आप अपने चीवन में सही skills के जलिए पैसा कमाना चाहते हैं, और successful बनना चाहते हैं, चाहे compounding के concepts हो, या फिर stock analysis करना, या फिर investment के basic concepts को समझना, इन सब में आपकी मिनत करता है Joe Stocks का Joe Stocks English Speaking App, यहाँ पर आपको मिलती है first life quizzes, यहाँ पर आपको मिलती है खेर सारी exercises और साथ में सबसे important आपको मिलती है कैसी community जो आपको help करेगी finance related topics को बड़े आजान तरीके से समझने में, तो तो देर किस बात की आप ये दाउनलोट करिए Joe Stocks English Speaking App और लीजिए अपनी financial freedom की तरफ पहला कदम